विगत कुछ दिनों से जिले के ग्रामीण भागों से किसानों के मवेशियों की, खासतौर पर बकरियों की चोरी होने की घटनाएं घट रही थी। जानवरों चोरों ने पुलिस को खुली चुनौती दी थी। इस चुनौती को स्वीकारते हुए स्थानीय अपराध शाखा के पथक ने इन वारदातों में लिप्त दो गिरोह को पकड़ा है। इन गिरोह के खिलाफ विविध थानों में मामला दर्ज था। पथक ने कुल पंद्रह प्रकरणों का खुलासा करते हुए आरोपियों के पास से वाहन, नकदी समेत कुल सात लाख बहत्तर हजार पाँच सौ रुपए का माल भी बरामद कर लिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार इन जानवरों चोरों को पकड़ने के लिए nagpur ग्रामीण के पुलिस अधीक्षक हर्ष पोद्दार ने पुलिस निरीक्षक स्थानीय अपराध शाखा nagpur ग्रामीण के मार्गदर्शन में दो विशेष पथक तैयार किए। विशेष पथक ने जिले के विविध पुलिस स्टेशन में दर्ज मामलों का अभ्यास कर आरोपियों की हरकत पर नजर रखी। इस बीच पथक को आरोपियों के बारे में लीड मिली, जिसके आधार पर पथक ने बकरी चोरी करने वाले दो गिरोह के सदस्यों को हिरासत में लिया। पहले गिरोह के सोहेल अली वल्द कादर अली कामगार नगर, भोलाराम किराना स्टोर समीप नारी रोड nagpur, तस्लीम रजा उर्फ राजा वलद शेख मकसूद तेजिया कॉलोनी उपलवाड़ी nagpur और अरबाज वल्द हमीद खान ब्लॉक नंबर 50 क्वार्टर नंबर सात सौ बयासी महाड़ा कॉलोनी नारी रोड nagpur निवासी को गिरफ्तार कर लिया। इनके पास से एक मोबाइल फोन, एक कार क्रमांक M H zero six A S seven seven nine two नगद एक लाख बारह हजार पाँच सौ रुपये, ऐसा कुल पाँच लाख बाईस हजार पाँच सौ रुपये का माल बरामद किया। तो वहीं दूसरे गिरोह के, जिसका मुखिया रुपेश राजू पाली पवनी लेआउट पीली नदी उपलवाड़ी nagpur निवासी और उसके साथ ही मुन्नी सरदार यशोधरा नगर nagpur निवासी को गिरफ्तार कर इनके पास से एक मोबाइल फोन, कार क्रमांक M H forty three A J two one two nine नगद पचास हजार रुपये समेत कुल दो लाख पचपन हजार रुपए का माल जब्त कर लिया है। आरोपी रात के समय गांवों में घूमकर लोगों के घरों से और गोठे से बकरियां चोरी कर उक्त वाहनों में डालकर ले जाया करते थे। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.